लड़का जोड में डूब गया, उसकी माँ वीडियो बना रही है विवेक की माँ मस्कार विवानी अलचल में आपका सवागत है दादरी गेट निवासी राहूल लडवाल जिमनास्टिक खिलाडी की 20 से 25 दिन पहले मौत हो जाती है परिजनों का कहना है कि यह हत्या है अलाकि पुलिस ने भी 302 का मामला दर्ज किया है लेकिन पुलिस अभी तक निसकर्षप नहीं पहुँच पाई है जिसके विरोध सवरूप आज ये दादरी गेट, रोतर गेट, मैम गेट होते हुए परिजन और अन्य समाजिक संक्टनों के लोग लगुसची वाले परिशर पहुचे हुए है यहाँ पर ग्यापन दिया गया है कि साथ सिर्ले के लिए साथ मेंबर गए हुए है इनका कहना है कि ये हत्या हुई है बार-बार हत्या का ये आरोप लगा रहे हैं लेकिन पुलिस इसको हत्या के रूप में करवाई नहीं कर रही है इनका जो कहना है पुलिस का क्या कहना है वो भी सुनवाते है एक तारिक को ये आजशा हुआ था एक तारिक को आजशा हुआ था 26 दिन हो गई इस समाज की कोई सुनवाई नहीं हो रही कि हम S7 से मिले हैं दो बार हम S7 से मिल लिए कोई संतों से जबाब नहीं मिले हैं हमको तो इसलिए हम चाहते हैं कि हमको नयाय में दिया जाए लड़का 10 बजे विवेक ने बुलाया है रात को 10 बजे उसको बुलाया गया है और सुबह 5 बजगर 27 मिन्ट पर विवेक का ही फोन है कि राहूल जोड में दालाब में डूब गया जो थ्य बजे उसकी मां इसके घर पर आई है लड़का जोड में डूब गया उसकी मां वीडियो बना रही है विवेक की मां तो बात यह है कि उसने उनको मारके राहूल को जोड में भैका गया उसके बाद में उनने वह सारा क करते किया है और उसके बाद उनके घर पर फोन किया है भी राउल जोड में डूब गया तो उसके बाद निकड़ा गया जब राउल को बाहर निकड़ा गया उसके मुझे निकड़ा है और फिर उसके यहां गर्दन पर निशान है चोट के निशान है तो वह कैसे लगे और जब इंज Geschichte का शिया है और गरवाडों को फॉन इस ने किया है दुकान से 10 बजे कि विवेक के या कोई कारी करम है, मैं वहाँ जा रहा हूँ, और मैं लेट आऊंगा या सुबह आऊंगा, ये इस तरह की बात कोई की है, तो सुबह इनको पता लगया, इनका बेटा है, भाई है, वो तलाब में डूब गया, तो ये गए हैं, उस समय ये बताते हैं कि मर चुक मोत संदे आस्पद है, इसमें पुलिस को पूरी इंटेरोगेशन करते वे, और कोई मुश्किल नहीं है, अपरादियों को पकड़ना चाहिए, गर्पतार करना चाहिए, देखो नोजवान लड़का है, गरीब परिवार है, और कोई नयाये देने वाड़ा उनको है भी नही परसासन और सरकार इनयाये दे सकती है, तो ये पूरा डाउटफुल मामला है, इसमें डूबने से मौत नहीं हुई है, ये कहीं कहीं संदे पैदा होता है, कोई तकरार हुई है, या कोई मामला है, वो तो वही जाने, हम किसी के वेक्तिकत खिलाप नहीं है, लेकिन पूरी इ परसासन ने कहा था, कि हम पान साथ दिन में हम इनको गिरिफ्तार कर लेंगे, और इन लोगों ने, बाई ने में F.I.R. लिखवाई हुए, बाई ने में F.I.R. 302 में होने के बाद, और इतने दिन बीतने के बाद भी हमें कोई नयाय के आस नहीं दिख री, और इसलिए इसको विरिफाई करके, जो दोस उनको गिरिफ्तार करें, और यदी नहीं किया, तो आने वाड़े टमे में समय में ये आंदूलने है, बहुत बड़ा रूपदारन करेंगा, परिवार्षे हैं कोई बंदा ना परिवार्षे हैं सारे नविदी परिवार्षे say aur आगे आएगे आजा बहुत दुख दी पाड़े मेरो बहुत दूख दी पाड़े मेरो बहुत बुलाए उगए मेरो बहुत बुला किनो कई मन जाब पार करें मा भी बेक के पास हूँ कर दो कर ले गया कि घर जा रहे हैं लेकिन वहां पर उन लोगों ने उसकी हत्या कर दी और अभी तक पलिस परशासण कोई कर रहा है और योधी परशासन कर रहा है दिया है तो यह थाइन का शकूल का थाइन का मेंटर को आपस उदोस्ती थी उसकी वज़ेटे जोना घर तक आना जाना जाना जी खूब अब उस दिनों से दो साल पहले राउल का पिताजी एक्सपार हो गया था इसी तरह अब यह रात को उस विवेक के पास गया है तो वीवेक कोई पता होगा सारी बातों का जो सबूत एक नड़का पाणी में से बागता दिखाई देर है पुलिस के पास सारे सबूत हैं प्र भी नहीं करी कारवाई अगर इसके इलावा अगर अगर अमारे कोई परिवानी में मुकदमा नंबर 249 एक जून से दारा 302 के तैट दर्जा उसके शम्मंद में परिवादी की ग्रिवेंस है को नहर में डूबने का उसे मोत होने का मामला था उसमें कुछ चोटे भी दिखाई गई है उनसे आतोकर परीजन आये हैं पुलिस निस्पक्स जाज के करने में लगी हुई है अब इनका कहना है कि उनको जल्द से जल्द गरिफतार करो तो हमने इनका आश्वाशन दिया है कि जो डॉक्टर साब के दोरा पिये मार दी गई है जो गटना की कोई फूटेज बता रहे हैं और जो फाइल में जो साक्षा है उनके वियाप पर जो कारवाई होगी तुरंत बिल्कुल कम समय में जो जिन आदिमियों के नाम है उनको लाकर बिल्कुल निस्पक्स जाज करके अगामी करवाई अमल में लाएंगे जिससे परिवारजन भी इस चीज से सहमत हुए हैं और इन्होंने परसासन को काया है कि हम आप पोचित समय देते हैं हमारी निस्पक्स जाच करवाई जाए जाच का विशा है कि जो फूटेज है उस फूटेज में क्या उट पोटा रही तो अब तक करवाई हो जाती कुछ चीज है वो बिल्कुल 100% पारदर्शी हो जाए क्योंकि कानून का ये मानना है कि बेगुना को बिल्कुल भी सजा नहीं मिलनी चाहे चाहे सोगुनागार छोट जाए इसी प्रिंसिपल पर काम करते हैं पलिस काम कर रही है और बहुत ही ज इस प्रक्स जाजों के जो बी कारवाई होगी प्रिजनों को भी सुचित कर दिया जाएगी